गॉच्प्स्क्राइब करो हाज आँए इस वीडियो में इन्डियन वरजन की और आपको दिटेस दूँना कि क्या क्ये चेंज़िस की जाएंगे। लॉच इसकी प्राइज़ियू क्या हो सकती है। मुझे उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आही जाएगा तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों चलिए मैं शुरू आपकर सबसे पहले डिजाइन से अगर हम बात करते हैं आपर front design की तो इसमें आपको एक full view display देखने को मिलेगी जहाँ पर आपको ना ही कोई notch ना ही कोई punch hole देखने को मिलेगा इसमें आपको एक complete full view display देखने को मिलेगी जहाँ पर आपको gorilla glass 5 की protection देखने को मिल सकती है अगर हम बात करते हैं आपर इसके real design की तो यह आए गए polycarbonate body के साथ में जहाँ पर आपको कुछ gradient finish देखने को मिलेगी जैसा भी हमने recently realme 3 pro में देखा है सेमा आपको वेसरी यहाँ पर real design देखने को मिलेगी अगर हम बात करते हैं आपर battery की तो इसमें आपको 4000 image के आसपास की battery देखने को मिल सकती है वहीं पर आपको type c charging code भी देखने को मिलेगा तो यह भी एक काफी अच्छी बात है और इसमें आपको walk 3.0 की fast charging का support देखने को मिलेगा जहाँ पर आपको realme 3 pro की तरही fast charger inbox की देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर आपको तेज़ी से अपनी battery को charge कर पाएंगे तो इसके लिए thumbs up है realme को अगर बात करते हैं आपर display size की तो इसमें आपको 6.3 inches या 6.5 inches के आसपास का screen size देखने को मिल जाएगा जहाँ पर आपको full HD plus के resolution देखने को मिलेगे साथ है यहाँ पर आपको emolet display देखने को मिलेगी तो यहाँ पर display काफी bright और vibrant होने माली है क्योंकि इसमें हमें full HD plus के resolution देखने को मिलेगे emolet panel के साथ में जहाँ पर आपको age to age display देखने को मिलेगी जिससे screen to body ratio इसका काफी high रहने माला यहाँ पर और अगर हम बात करते हैं अपर इसके display aspect ratio देखने को मिल जाएगा जहाँ पर आपको gorilla glass 5 की production देखने को मिलेगी यह मैं आपको बता चुका हूँ तो यहाँ पर काफी अच्छी बात है अगर इसमें हमें emolet display देखने को मिलेगी तो तो दोस्तो इसकी display में हमें weaving angles भी काफी अच्छे देखने को मिलेंगे अगर हम बात करते हैं आपर security के तो दोस्तो इसमें आपको in display fingerprint sensor देखने को मिलेगा ताती face unlock भी देखने को मिल तो इसमें आपको snapdragon 730 का chipset देखने को मिलेगा जो भी recently कुछ time पहले एनाउंस किया है आपर callocom ने performance एकदम काफी अच्छी रहने वाली दाजू performance देखने को मिलेगी आपको अगर हम बात करते हैं आपर इसके cameras की तो इसमें आपको देखने को मिलेगा 16 megapixel का pop-up selfie camera देखने को मिल सकता है है आपर इस realme X में आपको आपको selfies भी काफी अच्छी रहने वाली अगर हम बात करते हैं आपर rear camera के तो इसमें आपको 48 plus 5 megapixel का Sony IMX 586 sensor के साथ में एक dual rear camera setup देखने को मिलेगा जहाँ पर आपको rear camera में 4K recording भी आप कर पाएंगे साथी इसमें आपको EIS भी देख कर पाएंगे साथी इसमें आपको realme 3 pro की तरही नान 60 fps पर super slow motion भी देखने को मिल जाएगा तो यह काफी अच्छी बाते हैं पर इसका front or यह camera दोना यहां पर काफी अच्छी रहने वाले अगर हम बात करते हैं आपर कुछ और चीजों की जैसे इसमें आपको 3.5 mm का headphone jack भी द options देखने को मिलेंगे जहां पर आपको 64 or 128 GB की storage देखने को मिल जाएगी साथी 8 GB का rain variant भी आ सकता है अगर हम बात करते हैं पर इसकी pricing की तो मादो सेट ने आपर कुछ time पहले एक tweet करे बताया था कि realme X का जो इंडियन वर्जन इसकी price around 18 के मतलब 18,000 रुपे के आसपास रह सक तो यहां पर इसकी pricing 8,000 के उपर ही रहने वाली है और अगर हम बात करते हैं पर इसके इंडिया लॉंच की तो यह 15 जुलाई के बाद ही इंडिया में लॉंच होगा आप ऐसा कह सकते कि जब रेडमी के 20 लॉंच होगा तो यह उसके बाद ही लॉंच होगा क्योंकि realme देखे देखने को मिल जाएगा लेकिन जुलाई मन्त में आपको यह इंडिया में देखने को मिल जाएगा यह ओल्मॉस्ट कंफर्म है हाँ पर तो दोस्तो बस यह थी कुछ complete details realme X की जो मुझे लगा कि आपको यह वीडियो मना कर बता देना चाहिए तो दोस्तो बस मुझे उमीद आपको यूडियो पसंद आया होगा अगर आपको यूडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो लाइक और शेयर करना विल्कुल न भूले साथी मेरे चैनल को सब्स्राइब कर लिजी और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे फीचर में मैं जो वीडियो डाल उसके अ सब्सक्वाइब कर दो है